इस वीडियो में हम Microsoft excel के कुछ कोड जानेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड ओपन करेंगे, क्योंकि मेरे कीबोर्ड में न्यूमेरिक कीपैड नहीं है। अगर आपके कीबोर्ड में न्यूमेरिक कीपैड है तो आपको ऑन स्क्रीन कीबोर्ड की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, सबसे पहले हम प्लस माइनस का सिंबल बनाना सीखेंगे। तो हमें क्या करना है, ऑल्ट बटन दबा करके रखिए। तो यहाँ पर देखिए ब्लू कलर से आपको ऑल्ट बटन दिख रहा है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ऑल्ट बटन दबा करके रखना है। उसके बाद जितने भी कोड मैं बता रहा हूँ सब में आपको ऑल्ट बटन दबा करके रखना है और सबसे लास्ट में छोड़ना है। तो ऑल्ट बटन हमने दबा करके रखा। अब उसके बाद यहाँ पर हमें जो कोड टाइप करना है न्यूमेरिक कीपैड साइड में, ध्यान रखिएगा, वो हमें टाइप करना है ज़ीरो वन सेवन सेवन, ये हमने टाइप कर दिया। उसके बाद जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए प्लस माइनस का सिंबल बन गया। अब फिर से हम इसी तरीके से, अब इस बार हम जानेंगे कॉपीराइट का सिंबल बनाना। तो हम क्या करेंगे, फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और न्यूमेरिक कीपैड साइड में हम टाइप करेंगे ज़ीरो वन सिक्स नाइन। उसके बाद जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए कॉपीराइट का सिंबल बन गया। अब इसके बाद हम डिग्री का सिंबल बनाना सीखेंगे। तो मान लीजिए कि हमें डिग्री सेल्सियस यहाँ पे टाइप करना है, तो हमने ये देखिए कैपिटल सी टाइप किया। उसके बाद हम ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और हमें डिग्री सेल्सियस टाइप करने के लिए ज़ीरो वन सेवन और सिक्स टाइप करना है। उसके बाद ऑल्ट बटन छोड़ देना है। तो ये देखिए डिग्री सेल्सियस का सिंबल जो है वो बन गया। अब उसके बाद हम जानेंगे यहाँ पर ट्रेडमार्क का सिंबल बनाना। तो हम क्या करेंगे, फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और ट्रेडमार्क के लिए हमें क्या टाइप करना है, ज़ीरो वन फाइव और थ्री। उसके बाद फिर से जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो देखिए ट्रेडमार्क का ट्रेडमार्क का सिंबल बन गया। अब इसके बाद हम जानेंगे यूरो करेंसी का सिंबल बनाना। तो यूरो करेंसी बनाने के लिए हम फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और यहाँ पर हमें टाइप करना है ज़ीरो वन टू एट। उसके बाद जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए यूरो करेंसी का सिंबल बन गया। उसके बाद आ, हम जानेंगे येन का सिंबल बनाना। तो हमने फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखा और येन का सिंबल बनाने के लिए हमें ज़ीरो वन सिक्स फाइव पे क्लिक करना है, मतलब क्लिक करना है न्यूमेरिक कीपैड में। और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए येन का सिंबल बन जाएगा। उसी तरीके से अब हम जानेंगे थ्री डॉट्स बनाना, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ऑल्ट बटन दबा करके रखना है और यहाँ पे न्यूमेरिक कीपैड साइड में हमें टाइप करना है ज़ीरो वन थ्री थ्री। उसके बाद जब आप ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए थ्री डॉट्स आपके बन गए। अब इसके बाद हम जानेंगे डैगर का सिंबल बनाना, ठीक है। तो डैगर का सिंबल बनाने के लिए हम फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे। पहले इसको हटा देते हैं, सॉरी इसको हमने हटा दिया। अब डैगर का डैगर का सिंबल बनाने के लिए हम ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और उसके बाद हम टाइप करेंगे यहाँ पर न्यूमेरिक कीपैड साइड में ज़ीरो वन थ्री फोर और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए डैगर का सिंबल बन गया। इसको हम फिर से हटा देते हैं। अब इसके बाद हम जानेंगे कैप एरो का सिंबल बनाना। तो फिर हम क्या करेंगे, ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और न्यूमेरिक कीपैड साइड में हम टाइप करेंगे ज़ीरो वन थ्री सिक्स और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए कैप एरो का सिंबल बन गया। अब इसके बाद आता है पर माइल का सिंबल बनाना, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और न्यूमेरिक कीपैड साइड में हमको टाइप करना है ज़ीरो वन थ्री सेवन और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए पर माइल का सिंबल बन गया। अब इसके बाद हमको जानना है कैपिटल एस विथ कैरोन का सिंबल बनाना। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और इस बार हम टाइप करेंगे ज़ीरो वन थ्री एट और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए कैपिटल एस विथ कैरोन का सिंबल बन गया। अब इसके बाद हम सिंगल एंगल कोटेशन का सिंबल बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे, उसके बाद ज़ीरो वन थ्री नाइन टाइप करेंगे न्यूमेरिक कीपैड साइड में, ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए सिंगल एंगल कोटेशन का सिंबल बन गया। अब इसके बाद हम बिग डॉट का सिंबल बनाना सीखेंगे। तो उसके लिए फिर से ऑल्ट बटन दबा करके रखेंगे और न्यूमेरिक कीपैड साइड में हमको टाइप करना है ज़ीरो वन फोर नाइन और जब हम ऑल्ट बटन छोड़ेंगे तो ये देखिए बिग डॉट का सिंबल बन गया।